हाई आपका समाथ केचन में, आज हम बनाते हैं मुखलव अंडा पराथा जो सबको बहुत पसंद है बच्चों को भी पसंद है और बड़ों को भी बहुत पसंद है और बनाने में भी कोई जादा मुश्किल काम नहीं और ब्रेक्फस के लिए बहुत ही अच्छी रेस्पी है हम हिस के लिए चाहिए, तो इस लिए चाहिए hybrid न हो जाता है, मैंडढ रिफाइट मैंने barbecue प्रिफाइट है वह चेले है गहा जाता है तो इस लिए सहत के हिसाब से आंट अच्छा यहीं हम थंग करने थे हटाम टू टी स्पोन तेल लिया है और यह है बटर बटर से बनाएंगे हम इसको और यहाँ पे हैं थोड़ी वेजिटेबल जिसमें हैं आधी कटी प्यास आधा टमाटर दो मिर्चे कटे हुए मिर्चो को आप अपने हिसाब से कम जादा कर लिजे और थोड़ी हरी धनिया कटी और यह है काली मिच और आधा नीबू तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम बना लेंगे सबसे पहले हम आटा लगा के रख देंगे आटा गून के रख देंगे जिससे वह क्या होगा थोड़ी देल नमक नमक में इसलिए आटे में जादा नहीं डाले हुआ है और अंडे में भी नमक डालेंगे तो नमक कहीं जादन हो जाए इसलिए नमक को समभाल के डालना है और यह हमने डाल दिया टूइटी स्पून तेल और यह खसता हो जाता है तो चलिए में एक चमच और बढ़ा देती हूं खस्तगी आजाए और इसके बाद इनको अच्छी कर लीजे इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पाई डालके इसको आटे को हमें गूनना है डो बनाना इसका अच्छा सा डो बनाएंगे बहुत टाइट नहीं बनाएंगे और बहुत ही सौफ भी नहीं बनाएंगे क्योंकि इसको दस से आठा जितना अच्छा गुंधा होगा अतना अच्छा प्राठा बनेगा तो इसको बहुत अच्छी तरह से आप कैसे दबा दबा के गूनना है यह गूनने के बाद अपने आप बहुत चिकना हो जाता अगर आप नहीं भी रखेंगे इसको सेटल होने के लिए तो भी आप गुधाई बहुत important होती है, अच्छे soft फराठे और रोटी मिनाने के लिए, थोड़ा सा इसको तेल लगा के उपर हलका सबिलकुल, लगा के इसको रख दीजिसे इसमें उपर परत नहीं आएगी और इसको धाक्या हम रख देते हैं आटे को सेटल होने के लिए, अब अंडे को पहते हैं और इसमें टाल दीजिए सारी अपनी वेजेटेबल्स, इसमें इमने टाल दिया और दनिया डाल दीजिए, प्यास, मिर्च, सारी चीजे डाल के और एक छोटे चम्मर से उसका हाफ, आधा चम्मर नमक डालेंगे, बहुत कम नमक को बहुत ध्यान से डालना है, इस यह देखिए, आटा हमारा रेडी हो चुका है, यह एकदम ना जादा सॉफ्ट है, ना जादा टाइट है, अबल्कुल तयार हो गया चिकना-चिकना, और हम इसको मीडियम साइज के पेड़े लेके बना लेंगे, मीडियम साइज के, हम दो बनाएंगे, एक पराठे के लिए थोड़ी सी पर्थर लगा के इसको बेल लेंगे, मीडियम साइज की, यह देखिए, इस साइज का हमने बेल के इसको रख लिए, एक और बेल लेंगे इसी तरह की, दो रोटी के साथ हम एक पराठा बनाएंगे, तो यह देखिए, दूसरा भी में बेल लेती हूँ, हाई फ्लेम पर पहले पैन को रखके आप गरम कर लीजे, इसको तेज आज मही पहले रखेगा, गरम हो जाए अच्छी तरह है, इसमें हम पहले एक पराठा टालेंगे अपना, और इसको एक दो मिनट तक ऐसी सिखने दे आधा सिखा होने के बाद हम इसको अलग करके निकाल लेंगे, अब दूसरा पराठा भी इसी तरह से सेखेंगे, एक मिनट के बाद इसको पलट दीजे, हम अपना ये अंडा, ये देखे, इसमें स्प्रेट कर दीजे इसको, ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ब्यूटिफुल, और बहुत अच्छा मोगलाई अंडा पराठा बनेगा, आप इसको ट्राइ जबूर करिएगा, ये देखे ड़ला इसको पतले-पतले स्लाइसे कट लिए हैं, और इसकी एक लियर लगा देंगे अ में ये देखे, हम देखे, साइट बाटर और इसके आज धीमी कर लिए नहीं तो ये जल जाएगा, बिल्कुल धीमी आज कर लिजे अब और इसके लेयर लगाते टाइम, इसकी आज ध तो बिलकुल आज धीमी कर लिजगा और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नीबू अगर आपको पसंद दो डालिए ने तो हटा भी सकते हैं और काली मिट डाल दिया और इसमें से जो पराठा हमने कम सेका था उस तरफ से इसको ऐसे रहर लगा देंगे और इसको दबा करें ऐसे योट आ चिक हो अची तरह से ठीच करना आपको अजी बढ़ाय करना है यह अचे तरह से पराठा है इसको अच्छे तरह दबाका करें चारों तरफ सेय। इसको सम्हाल के प्लेट में रखिएगा क्योंकि यह थोड़ा सा हैवी है इसकी बहुत बढ़िया यमी पराठा रेडी हुआ है ब्रेक्फस्स में आप इसको इंजॉय कर सकते हैं चटनी के साथ या फिर अचार के साथ या अपनी पसंद के किसी भी सॉस के साथ और अप्राइज जरूर करिए अगर आपको अच्छी लगी रेसिपी तो प्लीज समत किचिन को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए इस वीडियो को शेर करिए थैंक्स पर वाचिंग हैव ना से बाइज डिए हुआ, जाहरो